जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का। दोस्तों आज से जो है आप लोगों को एक बहुत बड़ी अपडेट बताने वाला हूं मैं कि जो भी आपका रीजनिंग का आज से जो भी क्लास रहेगा वो मैं आज से कंटिन्यू करने वाला हूं, ठीक है। जो भी आपका रीजनिंग का क्लास रहेगा, जो भी आपका रीजनिंग का क्लास रहेगा वो मैं आज से आप लोगों का कंटिन्यू करवाने वाला हूँ। और बहुत सारे लड़कों ने जो है इस पे मैंने मुझे पर्सनली मैसेज किया, बहुत सारे लड़कों ने कमेंट्स भी किया कि जो है भैया आप जो है आपके आपके ऊपर भरोसा किया है, आप हमारा जो भी है सिलेबस कंप्लीट करके दिखा दे दो, ठीक है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को आज बताने वाला हूँ कि मैं जो है आपका सिलेबस तो पूरा कंप्लीट करके ही दूंगा, ठीक है, पूरा कंप्लीट कर दूंगा, लेकिन मैं ऐसा सिलेबस आपका कंप्लीट कराऊंगा कि आपको जो है ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं रहेगी। आपको ट्रिक्स बताऊंगा, ठीक है, और आपको टिप्स भी दूंगा, ठीक है, जिससे कि आपका जो भी है सिलेबस आपको ज्यादा मतलब जो भी है पढ़ना तो पड़ेगा ही, ठीक है, पढ़ने आ, मतलब उसके अलावा आप लोगों को कोई उपाय नहीं है, तो आपको पढ़ना तो पड़ेगा ही, लेकिन इतना आसान कर दूंगा, पढ़ने का जो भी तरीका होता है वो इतना आसान कर दूंगा कि आपको कहीं भागने की जरूरत नहीं है और ना ही कहीं जाने की जरूरत है, ठीक है। तो दोस्तों आज का ये पहला वीडियो है, ठीक है। इससे पहले मैंने आप लोगों को एनालॉजी के ऊपर बता दिया था कि आपको क्या पढ़ना है, ठीक है। तो आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप इस वीडियो के माध्यम से या फिर मेरे माध्यम से आप पढ़ते हो तो आप जो है अपना एक बुक बना लो अभी, ठीक है, एक बुक बना लो, जो भी रफ बुक आता है एक बना लो, आपको उसमें बहुत सारे ट्रिक्स आपके काम आएंगे, ठीक है। देखना अभी एग्जाम में ये सारे पॉइंट्स आपको देखने को मिलेंगे और तब आपको याद आएगा कि सही में जो है एग्जाम इस तरीके से होता है, और जो भैया ने आपको बताए थे, मतलब जो मैंने आपको लोगों को बताया था वो आपको वहां याद आएगा, ठीक है, एग्जाम में कि कैसे सही में वो ट्रिक्स कैसे काम करती है, ठीक है। तो आप जो है एक बुक बना लो अपना, उसमें जो भी मैं बताऊंगा उसको थोड़ा सा नोट करते जाइएगा, ठीक है, तो आपके ये काम ही आएगा, ठीक है। तो ये हो गया। तो अब हम लोग जो है रीजनिंग के ऊपर इसके हमारा जो भी ये पहला टॉपिक है, सिलेबस आपको क्या क्या मैं पढ़ाऊंगा इसके बारे में भी मैंने आप लोगों को बताया था। एक वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो उसे जाकर के देख लो, उसमें मैंने जो भी रीजनिंग के आपके क्या क्या टॉपिक्स रहेंगे वो टॉपिक्स आप लोगों को बता दिए थे, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में जो है हम लोग बात करने वाले हैं एनालॉजी के ऊपर, या फिर जो भी हमारा टॉपिक रहेगा एनालॉजी, ठीक है, इसके ऊपर हम लोग बात करने वाले हैं, ठीक है। तो इसके जो है तीन वीडियोज आएंगे एनालॉजीज के, ठीक है। ये तीन वीडियोस क्यों आएंगे कि इस इसमें जो है आप लोगों को तीन टाइप पढ़ने होंगे। वो तीन टाइप मैंने आप लोगों को बता दिए थे, फिर भी यहाँ पे एक थोड़ा सा रिवाइज कर देता हूँ कि तीन टाइप आप लोगों को कैसे आएंगे। इसमें तीन तरह तीन क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तीन क्वेश्चंस कैसे कैसे आते हैं, एक तो नंबर्स पे आएगा, जैसे मान लो यहाँ पे दो दिया होगा, यहाँ पे चार दिया होगा, ठीक है, और यहाँ पे आपका ये भी देगा कि छह, तो यहाँ पे कितना आएगा, इस तरीके से सवाल आएगा, ठीक है। आप लोगों को पता है ये दो है, इसका स्क्वायर फोर, ठीक है, दो का वर्ग जो है चार, और यहाँ पे छह का वर्ग आएगा, फिर छह का वर्ग क्या है थर्टी सिक्स, तो इसका जो यहाँ पे जो आंसर आएगा वो थर्टी सिक्स। इस तरीके से आएंगे सवाल, ठीक है। और इसमें बहुत सारे पैटर्न है, ठीक है, इसमें बहुत सारे पैटर्न है, बहुत सारा जो है ये है कि किस तरीके से क्या क्या पैटर्न है ये भी होते हैं, ठीक है। तो ये पैटर्न मैं आप लोगों को एक वीडियो में समझाऊंगा पूरा डिटेल, ठीक है। उसके बाद दूसरा जो है आप लोगों का जो भी अल्फाबेट्स है, अल्फाबेट्स है, ठीक है, अल्फाबेट्स के ऊपर आपके जो भी है सवाल या फिर जो भी इसके आते हैं, जैसे मान लो यहाँ पे ए दिया हुआ रहता है और यहाँ पे दिया हुआ रहता है जेड, ठीक है, साथ में यहाँ पे दिया रहता है बी और उसके बाद जो यहाँ पे दिया हुआ रहता है वाई और यहाँ पे दिए देगा कुछ भी, जैसे मान लो सी एक्स वाई, ठीक है, यहाँ पे एक्स दे देगा, फिर यहाँ पे क्या क्या आएगा, ऐसा दे देगा, ठीक है, इस तरीके से सवाल आएंगे। तो जैसे आप लोगों को पता है ए बी सी, तो यहाँ पे आएगा डी, ठीक है, यहाँ पे आएगा डी। अब ये जेड हो गया, ये वाई हो गया, एक्स हो गया, तो यहाँ पे क्या आएगा डब्ल्यू एक्स वाई जेड, ठीक है, तो इस तरीके से आएगा डब्ल्यू एक्स वाई जेड। इस तरीके से जो होता है इनका जो भी आपस में जो संबंध होता है वो दिखाना होता है कि इसका करेक्ट आंसर क्या होता है। मैं अभी एग्जाम देके आया था, जो भी आप लोगों को बताया एसएससी मतलब एसएससी का एग्जाम था, ठीक है, Delhi police head constable ministerial का एग्जाम देके आया था, तो उसमें इस तरीके से एग्जाम ये थे भाई, सवाल थे, ठीक है। तो जो मैंने मैंने रीजनिंग का ज्यादा पढ़ा भी नहीं था, लेकिन फिर भी जो है मैं अपना एग्जाम जो भी है ज्यादातर सॉल्व करके आया रीजनिंग का, ठीक है। तो इस तरीके से सवाल होते हैं। अब वो तो Delhi police head constable ministerial का था, जबकि वो ट्वेल्थ के बेसिस पे था। अब ये एग्जाम आप लोगों को पता है टेंथ के बेसिस पे है, तो इसमें जो है ज्यादा हार्ड भी सवाल नहीं आएंगे, मैं आप लोगों को पूरा बताऊंगा, ठीक है, किस तरीके से इसमें सवाल आएंगे, ठीक है। ये हो गया हमारा दो नंबर। अब तीसरा जो है इसमें किस तरीके से जो है सवाल आते हैं, तो तीसरा जो इसमें सवाल आते हुए आप लोगों को बता देता हूं कि जैसे वर्ड्स होते हैं हमारे, ठीक है, जैसे कि वर्ड्स हो गए, वर्ड्स कैसे, अब यहाँ पे आता है कि जैसे मान लो यहाँ पे वर्ड्स आता है कि जैसे घोड़ा, ठीक है, यहाँ पे घोड़ा आएगा, फिर इसका आएगा यहाँ पे घास, ठीक है, यहाँ पे घास मतलब घोड़ा घास खाएगा। और फिर यहाँ पे रहेगा जैसे मान लो कि यहाँ पे घोड़ा घास दे दिया, फिर यहाँ दे देगा शेर, शेर, ठीक है। अब शेर क्या खाएगा, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क दे देगा, ठीक है। अब जैसे कि आप लोगों को पता है घोड़ा घास खाता है, ये इसका खाद्य है, तो यहाँ पे भी सेम संबंध यहाँ पर आप लोगों को दिखाना होगा कि शेर क्या खाता है, तो शेर क्या खाएगा, यहाँ पे ऑप्शन में दे दिया जाएगा मांस, ठीक है, मांस दे देगा दे देगा या फिर और कुछ यहाँ पे रह सकता है, ठीक है, वो डिपेंड करेगा आपके जो भी ऑप्शंस रहेंगे, जो भी एबीसी ऑप्शंस रहेंगे आपके, इस तरीके से इसके ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है। लेकिन ये तो इसका जो खाना है वो मांस ही है, ठीक है। तो इस तरीके से जो तीन पैटर्न है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ इस नंबर्स के ऊपर, ठीक है। ये हमारा जो भी है आपका नंबर्स किस तरीके से, इसके सवाल किस तरीके से आते हैं, इसके ऊपर हम लोग बात करने वाले हैं आज के इस वीडियो में। तो आप लोग जो है अभी ये वीडियो पूरा जरूर देखना, ठीक है। आपके जो भी डाउट्स रहेंगे या फिर जो भी आ, किस तरीके से जो है आपके सवाल बनते हैं इसके ऊपर, वो मैं आप लोगों के ट्रिक्स के साथ आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं हमारा पहला एग्जाम्पल। तो दोस्तों पहला एग्जाम्पल इसमें है, मैं आप लोगों को बता देता हूँ। मेरे जो नोट्स है उसमें मैं जो भी नोट्स मैंने बनाए हैं ये सारे मराठी में आप लोगों को समझेंगे नहीं, इसीलिए जो है मैं बोर्ड पे आपको जो है एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। तो ये पहला एग्जाम्पल है, इसमें सत्ताईस, देखना आप एग्जाम्पल कैसे आते हैं, ठीक है। सत्ताईस, फिफ्टी फोर, ठीक है, चौवन जो है हमारा जैसे कहते हैं, और यहाँ पे सिक्सटी थ्री। तो यहाँ पे क्या आएगा भाई, ये है सबसे पहला हमारा जो भी है सवाल। तो बता दो अगर आप, आपको जान, आप जानते हो तो इसमें क्या आ सकता है बता दो, ठीक है। तो अभी इसमें क्या आएगा आप लोगों को ये देखना होगा कि 27 का ये चौवन के साथ जो 54 है इसके साथ क्या संबंध है, और वही जो संबंध रहेगा वो 63 का यहाँ पे इसके साथ रहेगा, वही हमारा आंसर है रहेगा। अब आंसर में यहाँ पे क्या दिया हुआ रहेगा आप लोगों को बता देता हूँ। आंसर में यहाँ पे है पहले 126 पहला है, दूसरा आंसर है आपका जो भी है 79, ठीक है, और तीसरा आंसर है हमारा 81, ठीक है, और चौथा आंसर है हमारा 69, 69 हमारा इस तरीके से आंसर है। अब इसमें क्या आएगा आप लोग बता दो भाई, ठीक है, ये उनका कहना है। अब ए बी सी इस तरीके से या वन टू थ्री फोर ऐसे वहां पे ऑप्शन आप लोगों को दिए रहेंगे। अब आपको देखना है कि 27 का इसके साथ क्या संबंध है, ठीक है। ये 27 का ना तो वर्ग है, नहीं है, ठीक है, ना तो ये घन है, ठीक है, नहीं है, तो फिर ये किस तरीके से आप लोगों को इसमें देखना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं जैसे कि दोस्तों 27 को मैं दो से मल्टीप्लाई करता हूँ तो कितना आता है, सात दूनी चौदह, ठीक है, ये ये आ गया एक, फिर दो दिया चार और ये एक पांच, चौवन आ गया भाई, ठीक है। मतलब कि 27 को दो से मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे चौवन आ रहा है। तो हमें यहाँ पे क्या करना होगा, 63 को भी दो से मल्टीप्लाई करना होगा। तो मैं 63 इंटू टू करता हूं तो कितना आता है, तीन, ये तीन को दो से मल्टीप्लाई करता हूँ यहाँ पे आता है सिक्स, और छह को दो से मल्टीप्लाई करता हूँ तो यहाँ पे आता है बारह। तो इसका मतलब ये हो गया 126, और हमारा आंसर क्या आया इसमें फिर 126, ठीक है। इस तरीके से भाई आपके जो भी है सवाल आएंगे। अब ये देख लो, ये ज्यादा हार्ड था क्या, क्वेश्चन ज्यादा हार्ड था? नहीं था, लेकिन ये देखने में देखो कितना हार्ड लगेगा, ठीक है। इसको ऐसे देखो, ऐसे देखो, इसको छोड़ दो, ऐसे देखो इसको कितना हार्ड लग रहा है, ठीक है। ये इतना हार्ड लग रहा है कि कोई मतलब सॉल्व ही नहीं कर पाएगा भाई, सोचते रहेगा ना तो यार ये घन है ना तो वर्ग है, इसको कैसे सॉल्व करें, ठीक है। तो ये ऐसा आप लोगों को देखना पड़ेगा, बहुत सारे इसमें कुछ टर्म्स है मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, ठीक है। अभी आपको इसमें देखना पड़ेगा, जैसे वर्ग देखना पड़ेगा, घन देखना पड़ेगा, दो से मल्टीप्लाई करके देखना पड़ेगा, तीन से देखना पड़ेगा, ऐसे बहुत सारा होता है, ठीक है। उसके साथ संबंध क्या है वो देखना पड़ेगा, ठीक है। ये हो गया, या तो फिर ऐसा भी रहता है एन प्लस वन रहता है, या फिर एन प्लस वन स्क्वायर ऐसा भी रहता है, ठीक है। ये आप लोगों को देखना पड़ेगा उसमें क्या क्या है, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। मैं वही पैटर्न आप लोगों को आज बताने वाला हूँ, ठीक है, वो क्या क्या रहेंगे। ये हो गया हमारा पहला एग्जाम्पल, ठीक है। अभी हम बात करते हैं दूसरे एग्जाम्पल की ओर, ठीक है। अब दूसरा एग्जाम्पल देख लेते हैं हमारा, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल क्या है, सत्रह, ठीक है, सैंतीस, ठीक है, इसके बाद ये है हमारा पैंसठ, और यहाँ पे क्या आएगा देख लो भाई, ठीक है। और इसका ऑप्शन में क्या है, इसका ऑप्शन में है 95, ठीक है, इसका और है 104, और इसका तीन नंबर पे है 101, ठीक है, इसका चार नंबर पे जो है 100, ठीक है। तो इसमें अब क्या आएगा बता दो भाई आप लोग, अगर इसमें क्या आएगा, ठीक है।
क्या आएगा इसमें बता दो, ठीक है, ये इसका कहना है। अब आप लोग यहाँ पे देख लो भाई क्या आएगा, ठीक है। ये ऐसा देखिए, इसको अगर ऐसे देखोगे तो कितना हार्ड लगेगा भाई, आदमी सोचता ही रहेगा ना। तो ये यहाँ पे सत्रह नहीं है, ठीक है, सैंतीस ये भी कुछ नहीं है, ना वर्ग है ना घन है, ठीक है, पैंसठ भी कुछ नहीं है। फिर इसका यहाँ पर भी आप सवाल भी देखोगे, इसके जवाब भी देखोगे कि तो जवाब में भी कोई मिलता जुलता भाई इससे क्या रहेगा बताओ, है थोड़ा सा कंफ्यूजन वाला। लेकिन अभी मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि इसमें क्या आएगा। आपको देखना क्या है, सबसे पहले ये देखिए, ये है सत्रह, ठीक है, ये सैंतीस और ये पैंसठ, ठीक है। अब आपको मैंने पहले ही आप लोगों को बताया कि जैसे वर्ग हो गया, घना हो गया, इसके नजदीक आप लोगों को सबसे पहले देखना है इससे इससे कोई मेल खाता है क्या, ये आप लोगों को देखना है, ठीक है। अब इससे कोई मेल खाता है क्या, देखो नहीं खा रहा है, ठीक है। अब आपको क्या करना है कि सत्रह को देखना है, सत्रह कहाँ है, यहाँ पे सत्रह से पहले कोई वर्ग आता है या फिर घना आता है, सत्रह से पहले ही आता है वर्ग जो भी है आपका सोलह, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे देख लो सैंतीस है, सैंतीस से पहले कोई वर्ग आता है, यहाँ पे छत्तीस है, ठीक है। ये मैं आप लोगों को ट्रिक्स बता रहा हूँ, ठीक है, ये ट्रिक्स आपके बहुत काम में आएगी। ज्यादा एग्जाम्पल सॉल्व करने से कोई नहीं, कुछ नहीं होगा, आपको बस ट्रिक्स देखनी पड़ेगी कि उस एग्जाम में आपको या फिर जो भी एग्जाम्पल रहेगा उसमें क्या देखना है, ठीक है, यही मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। तो यहाँ पे देखा आपने छत्तीस, छत्तीस आप लोगों को पता है वर्ग है, और यहाँ पे जो भी है सिक्सटी फाइव दे रखा है, और सिक्सटी फाइव के पहले आप लोगों को पता है सिक्सटी फोर जो कि एक वर्ग है। तो यहाँ पे क्या आएगा, तो उस तरीके से आपको सॉल्व करना पड़ेगा। अभी आप लोग यहाँ पे देखो, ये चार का वर्ग है, ठीक है, ये छह का वर्ग है, और ये कितना है, आठ का वर्ग है, ठीक है, ये आठ का वर्ग है, ये छह का वर्ग है और ये चार का वर्ग है, ठीक है। मतलब कि ये सोलह, ठीक है, चार का वर्ग कर दिया सोलह, अब सोलह प्लस यहाँ पे एक डाल दिया गया है वन, मतलब कि चार का वर्ग किया, फिर उसके बाद उसमें एक डाल दिया, एक ऐड किया और उस यहाँ पे सत्रह लिख दिया। वैसे ही ये छह का वर्ग है थर्टी सिक्स और इसमें एक ऐड किया और इसमें आ गया थर्टी सेवन, और वैसे ही यहाँ पे एट, ठीक है, आठ का वर्ग किया चौसठ, और चौसठ में एक डाल दिया आ गया भाई पैंसठ। अभी आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि यहाँ पे क्या आएगा, ठीक है। अब इसमें डिफरेंस देखो कितने का है, चार, चार और छह और आठ, ठीक है। इसमें डिफरेंस है दो का, दो का, और यहाँ पे भी कितने का डिफरेंस आएगा फिर दो का, तो यहाँ कितना आएगा दस, तो दस का स्क्वायर कितना आएगा सौ, और सौ में कितना डालना होगा प्लस वन, और इसका आंसर क्या आएगा फिर वन जीरो वन, ठीक है। इस तरीके से भाई एग्जाम आएगा। देखो आपको इस तरीके से सॉल्व करना होगा, तब जाके जो है आपका सारा डाउट्स क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें आया वन जीरो वन, तो आंसर देख लो कहाँ है, वन जीरो वन पहले ऑप्शन में दे रखा है। तो इस तरीके से आपको जो है सॉल्व करना होगा, ठीक है। इतने आसान एग्जाम्पल है, लेकिन दिखने में इतने हार्ड लगेंगे ना कि भाई देखने वाला बंदा बोलेगा कि अरे नहीं यार मैं सॉल्व नहीं करूंगा इसको, ये बहुत ज्यादा हार्ड है। तो इस तरीके से जो है एग्जाम्पल आपके आएंगे, ठीक है। ये हो गया हमारा दूसरा एग्जाम्पल। अब बात करते हैं हम हमारे तीसरे एग्जाम्पल की, ठीक है। तीसरा एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं, तीसरा एग्जाम्पल क्या है।
तीसरा एग्जाम्पल देखो भाई क्या है, एक मिनट मैं देखता हूँ तीसरा एग्जाम्पल क्या है, ठीक है। आ, तीसरा एग्जाम्पल हम देखते हैं यहाँ पे। तीसरा एग्जाम्पल है भाई, देख लो कितना हार्ड लगेगा आपको, ठीक है, लेकिन इससे आसान कोई सवाल नहीं है, ठीक है। ये देख लो क्या है भाई, 51, ठीक है। उसके बाद ये देख लो भाई 4096 और यहाँ पे क्वेश्चन मार्क, बता दो भाई यहाँ पे क्या है, ठीक है। और यहाँ पे सवाल इसके आंसर में दे रखा है, पहला आंसर है 66, दूसरा आंसर है 64, ठीक है, तीसरा आंसर है 56 और चौथा आंसर है 54। अब बता दो भाई इसमें क्या आएगा, ठीक है। अब देखने वाला बंदा देखो इसको देख के ऐसे ही डर जाएगा, ठीक है, ये बोलेगा भाई मेरे को कहाँ फंसा दिया, इतना हार्ड सवाल, मतलब कि देखो इसको देख करके ऐसा लग रहा है कि कहाँ से बुलाया इसको और कहाँ से नहीं, ठीक है। लेकिन उतना ही हार्ड, इतना ही इजी है, ठीक है। मैं आप लोगों को बता देता हूँ कैसे इजी है, ठीक है। अब आपको जो है इसको देखना पड़ेगा कि ये इसका और इसका क्या संबंध है, वैसे ही संबंध इसका और इसका आएगा, ठीक है। तो अभी आप लोग देख लो इसको में क्या आप लोगों को नजर आता है, ये वर्ग है। पहले तो आपको देखना पड़ेगा वर्ग और घन ही को ही, ठीक है, क्योंकि शुरुआत ही यही से होती है, वर्ग या फिर घन, इन दोनों से कोई मेल खाता है तो ठीक है, नहीं खाता है तो फिर जो भी है, और इसमें बहुत सारे आगे ऑप्शंस है, मैं आप लोगों को बता दूंगा वो भी, ठीक है। तो पहले आप लोगों को वर्ग और घनों को ही देखना है कि इससे कोई मेल खाता है क्या। तो भाई यहाँ पे दिख रहा है जैसे 51 है, 51 का वर्ग क्या होता है हम लोग जैसे कैलकुलेट करके देखते हैं अभी, ठीक है। ये वर्ग का जो भी तरीका रहेगा ये कैसे इजीली फाइंड करते हैं ये भी मैं आप लोगों को बता दूंगा, ठीक है। अभी यहाँ पे जो है, यहाँ पे जो है reasoning class चल रहा है, वो मैं आप लोगों को मैथ के क्लास में बता दूंगा कि वर्ग जो है आसानी से कैसे फाइंड करते हैं। तो अभी हम लोग यहाँ पे वर्ग सीधा करते हैं, जैसे कि आप लोगों को आसानी से पता है। मेरा यही कहना है दोस्तों कि जैसे कि मान लो अगर छोटे नंबर्स है इस तरीके से, तो जैसे कि आपका इसका वर्ग निकालने की जो भी ट्रिक्स होती है उस ट्रिक को फॉलो करने के बजाय अगर छोटा नंबर है, दो अंकी नंबर है, तो आप जो है उसको सीधा सीधा सॉल्व करके ही निकाल लीजिए, क्योंकि क्या होता है बहुत ज्यादा डिस्टर्बेंस होता है या फिर वो ट्रिक याद रहने में बहुत ज्यादा दिक्कत रहती है, ठीक है। अगर मान लो चार नंबर का या फिर चार नंबर वाला जो भी कोई अंक है, जैसे इस, इसका वर्ग निकालना है, तब जाके आप जो है उसमें ट्रिक्स अप्लाई कर सकते हो। लेकिन दो नंबर वाला है तो उसमें आप सीधा सीधा कैलकुलेट करके निकाल लीजिए, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। क्योंकि फिर वो ट्रिक्स याद रखो या फिर गड़बड़ हो गया तो फिर आपका जो भी आंसर भी गलत हो सकता है। तो हम लोग यहाँ पे देखते हैं, जैसे वन हो गया, फाइव हो गया, फाइव हो गया, ट्वेंटी फाइव हो गया, ठीक है। ये वन यहाँ पे आ गया, टेन यहाँ पे और सिक्स और टू, अरे यार ये तो वर्ग निकल आया इसका, ठीक है। मतलब कि 51 का जो है यहाँ पे वर्ग है ये, ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये वर्ग है 51 का, तो सेम यहाँ पे इसका वर्ग क्या आएगा, ठीक है। अब इसमें आप लोगों को जो वर्गमूल कैसे निकालना है ये भी मैं आप लोगों को मैथ का जो भी लेक्चर रहेगा उसमें बता दूंगा। चाहे तो आप यहाँ से सीधा सीधा जो भी है इसका जो भी है वर्गमूल निकाल सकते हो। जैसे कि मान लो यहाँ पे जो है सिक्स और इसका ये आएगा फोर, और ये जो इसका कैलकुलेट करके हम लोग निकालेंगे इतना ये हो गया सिक्स, ठीक है। तो इसका जो भी है वर्गमूल आ सकता है सिक्सटी फोर, ठीक है। तो सिक्सटी फोर इसका वर्गमूल आएगा, तो इसका आंसर रहेगा सिक्सटी फोर, ठीक है। और वैसे अगर आपको ये ट्रिक नहीं आती है, ठीक है, अभी ये ट्रिक्स मैंने आप लोगों को बताया नहीं है, ये मैथ के क्लास में मैं आप लोगों को बता दूंगा कैसे निकालते हैं। तो अगर आपको ये पता नहीं है फिर भी ये कैसे आप इसको सॉल्व कर सकते हो वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ, ठीक है। तो अगर देखो यहाँ पे, यहाँ पे हम लोग को वर्ग निकालना है सिक्सटी फोर का, तो सीधा मल्टीप्लाई करेंगे चार चुको, ठीक है, इतना आ गया, सात एक सात सात चौबीस और एक पैंतीस हो, पच्चीस हो गया, उसके बाद सात चौक चौबीस सेम, सात सात छत्तीस सैंतीस अड़तीस, ठीक है, ये आ गया इसका आंसर, ठीक है। पाँच और चार नौ, ठीक है, आठ और दस और एक ग्यारह, और ये फोर वन नाइन। ओ हो हो, गलत हो गया हमारा, गलत हो गया, एक मिनट, किसका वर्ग है भाई ये? सिक्सटी फोर का ही है, सिक्सटी फोर का ही है, ठीक है। ये तो क्या गलत हो गया फिर यहाँ पे सिक्स जीरो सिक्स फोर, ठीक है, ये हो गया सिक्स और फाइव, क्या गलत हो गया यहाँ पे, देखते हैं फिर से कैलकुलेट करते हैं। चार चौको सोलह, एक, सात चौक चौबीस और एक पच्चीस, सात चौक चौबीस चार चौबीस और एक पच्चीस, ठीक है, और सात सात छत्तीस और एक सैंतीस, ठीक है। तो ये छः दस ये हो गया, सात और तीन, ना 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 भैया, ये आएगा चौ चार यहाँ पे, ठीक है, तो ये आएगा यहाँ पे, ठीक है, दस, सात और ये एक आ गया यहाँ का दस, आ, ये यहाँ पे पाँच और चार नौ, और यहाँ पे आ गया दस, यहाँ पे फोर, इस तरीके से जो है फोर जीरो नाइन सिक्स यहाँ का जो भी आपका आंसर किसका वर्ग है सिक्सटी फोर का। तो इस तरीके से जो है इसका आंसर आएगा सिक्सटी फोर, ठीक है, ये हो गया। अभी हम लोग चलते हैं आगे, आगे हम लोग देखते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या है हमारा। नेक्स्ट एग्जाम्पल है हमारा भाई, अभी देख लो और एग्जाम्पल है कि क्या है। आ, हाँ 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 चलो नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, कहाँ गया पाँच नंबर, हाँ यहाँ पे है, ठीक है। अभी देख लो भाई आपका नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या है, ठीक है, ये जो है पाँच नंबर का, तो एटी पॉइंट फाइव, ठीक है, एट जीरो फाइव, उसके बाद जो है वन वन जीरो पॉइंट फोर, और यहाँ पे क्या आएगा, देख लो भाई, इसको देख के कितना मतलब मुश्किल लगता है, ठीक है, लेकिन इसका अभी देखते हैं हम लोग कितना आसान तरीके से इसको सॉल्व किया जा सकता है, ठीक है। वन जीरो जीरो दो वन वन जीरो फोर जीरो, ठीक है, तीसरा इसका ऑप्शन है वन वन जीरो फोर और चौथा इसका ऑप्शन है one one point zero four zero, ठीक है। तो इसमें इसका आंसर क्या हो सकता है, देख लो भाई। अभी आपको जो है इसमें कैलकुलेट करके देखना पड़ेगा या फिर इसमें देखना पड़ेगा सेम इसका और इसका क्या संबंध है, वही सेम संबंध इसका और इसका रहेगा। तो जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो कि यहाँ पे 80.5 है और यहाँ पे सीधा 805 है और यहाँ पे सेम जैसे 110.4 है, तो आगे क्या रहेगा, तो जैसे कि आप लोगों को पता है 80.5, ठीक है, अगर मैं इसको 10 से मल्टीप्लाई करता हूँ, ठीक है, अगर मैं इसे 10 से मल्टीप्लाई करता हूँ तो क्या होता है, इसमें जो है 805 ए इसका आंसर आ जाता है। क्या होता है, अगर मैं इसको मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तो देखो दोस्तों, अगर मैं इसे डिवाइड करता हूँ 80.5 इंटू टेन करता हूँ तो क्या होता है, ये जो पॉइंट है, ये जो फ्रैक्शन है हमारा, ये फ्रैक्शन और इधर चला जाएगा, ठीक है। अगर मैं इसको ऐसा लिखता हूँ 80.05 अगर मैंने डिवाइडेड बाय 10 लिखा हुआ है, ठीक है, तो मेरे को जो है इसका क्या इसका आंसर आएगा वो अगर लिखना रहेगा तो ये सीधा इसका आंसर रहेगा 8.05, ठीक है, क्योंकि इसके नीचे जो है एक जीरो है, इसीलिए जो ये पॉइंट है ये इधर आ गया, ठीक है। अगर इसके नीचे दो रहते हैं तो इसका क्या आंसर आ जाता है 0.805, ठीक है, इस तरीके से। लेकिन यहाँ पे क्या किया गया है, जैसे कि इसको मल्टीप्लाई किया गया है, क्योंकि अगर इसको आप डिवाइड करते हो तो ये फ्रैक्शन जो है इधर जाएगा, अगर आप इसे मल्टीप्लाई करते हो तो ये जो फ्रैक्शन है वो इधर जाएगा। तो यहाँ पे हम लोगों को करना है मल्टीप्लाई, क्योंकि क्या है यहाँ पे फ्रैक्शन जो है इधर चला गया है, ठीक है, तो इसका आंसर आ गया 805, ठीक है। वैसे ही सेम यहाँ पे उसका संबंध हम देखते हैं तो इसको हमको करना पड़ेगा भाई मल्टीप्लाई बाय 10। अगर डिवाइड करेंगे तो ये फ्रैक्शन इधर जाएगा, लेकिन हम लोगों को उधर ले जाना है, तो इसका जो भी इसको डिवाइड करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे 10 से, तो इसका जो भी आंसर आएगा वो आएगा जीरो फोर, ग्यारह सौ जीरो फोर, ठीक है। तो इसका जो भी आंसर रहेगा वो आंसर रहेगा ये वाला, ठीक है, ये वाला। तो ये जो है इसका सही आंसर है। अब देख लो, इसको देख के कितना मतलब मुश्किल लगता था, ठीक है, लेकिन है कितना आसान इस तरीके से। तो दोस्तों इस क्लास को मैं जो है अभी यहाँ पे समाप्त करता हूँ। आप लोगों को जो है क्लास कैसी लगी इसके बारे में ज़रूर बताइएगा। अगर क्लास अच्छी लग रही है तो कमेंट बॉक्स में बता देना, मैं आगे और इसे कंटिन्यू करूँगा। अगर नहीं लग रही है तब भी बता देना, फिर जो है मैं क्लास को बंद कर दूंगा, ठीक है। अगर इसमें अच्छा रिस्पांस आप लोगों का आता है तो मैं क्लास को कंटिन्यू करना चाहूँगा, अगर नहीं आता है तो फिर मैं जो है इसको बंद कर दूंगा, क्योंकि अगर ज़्यादातर लोगों का रिस्पांस नहीं रहेगा तो फिर मैं इसे नहीं करूँगा, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। तो उम्मीद है आप लोगों को ये जो क्लास है आज की अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगती है तो आगे हम लोग कंटिन्यू करेंगे और मिलते रहेंगे। तो दोस्तों मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूँ, मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।